आज मैं आपके साथ नवरात्रि व्रत की थाली शेयर करने वाली हूँ। साबूदाने की खिचड़ी, sabudana vada तो आपने अक्सर खाए होंगे। इस व्रत की थाली में हम Aalu ki sabji बनाएँगे और khire ka rayta बनाएँगे और samak ke chawal बनाएँगे और singhade ke Aate Ke paraathe बनाएँगे। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो पूरा वीडियो देखें। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। व्रत की सब्ज़ी बनाने के लिए गैस को ऑन कर दिया है और कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे, इसे गर्म होने देंगे। व्रत की सब्ज़ी में सरसों के तेल का यूज नहीं करते हैं, घी का यूज करें। घी अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जीरा फ्राई हो गया है, इसमें अब एक टमाटर मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है, इसे डालेंगे। अगर आप व्रत में हरी मिर्च खाते हैं तो दो हरी मिर्च बारीक काट कर टमाटर के साथ डाल सकते हैं। तो टमाटर को थोड़ी देर भूनेंगे, इसे सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। गैस की फ्लेम को कम कर देंगे और पैन को कवर कर देंगे और थोड़ी देर इसे पकने देंगे, एक से दो मिनट। ये देखिए एक से दो मिनट हो गए हैं और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। ये मैं सब्ज़ी पहले बिना नमक वाली बनाऊंगी। अगर मुझे नमक वाली बनानी होती तो मैं इसमें साथ ही में ही नमक डाल देती, लेकिन मुझे बिना नमक की सब्ज़ी निकालनी है। तो टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। ये मैंने पांच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। ये उबले हुए आलू हैं, इस तरह तोड़कर डालेंगे। जो नवरात्रि में नमक नहीं खाते हैं तो आप इस तरह सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं। ये Aalu ki sabji बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और फटाफट बन जाती है। तो आलू को मैंने इस तरह फोड़ कर डाल दिया है और अब इसे एक से दो मिनट हम भून लेंगे। टमाटर और आलूओं को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने एक से दो मिनट इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसमें पानी डालेंगे। मैंने इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डाला है। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं, जिस तरह की आपको सब्ज़ी पसंद है उसी हिसाब से पानी डालें। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। और मिक्स करने के बाद इसे हम ढककर पकाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और पैन को कवर कर देंगे और ढककर पकने देंगे। तो सब्ज़ी में बॉईल आने तक इसे पकने देंगे। तो देखिए सब्ज़ी में उबाल आ गया है, अच्छे तरीके से बॉईल हो चुकी है सब्ज़ी। और अब इसको अच्छे से एक बार चला लेंगे और इसमें धनिया ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे और इसे सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट इसे फिर से ढककर पकाएंगे ताकि धनिए का जो फ्लेवर है वो भी सब्ज़ी में आ जाए। तो पैन को कवर कर दें और मीडियम टू लो फ्लेम पर एक से दो मिनट पकने देंगे। तो देखिए एक से दो मिनट हो गए हैं। जो व्रत में नमक नहीं खाते हैं तो उनके लिए ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे मैं बिना नमक की सब्ज़ी निकालूंगी। मेरे जो हस्बैंड हैं वो बिना नमक के व्रत कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं थोड़ी सब्ज़ी निकाल लूँगी और फिर इसमें व्रत वाले नमक मिर्च डालेंगे।
तो थोड़ी सब्ज़ी मैंने निकाल ली है। अब इसमें काली मिर्च डालेंगे पिसी हुई, आधा चम्मच काली मिर्च डाल देंगे और आधा चम्मच इसमें नमक डालेंगे, सेंधा नमक व्रत वाला। और आप जो भी व्रत में खाते हैं जो मसाले, वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो मसाले मिक्स कर देंगे और इसे थोड़ी देर और पका लेंगे। जो मसाले डाले हैं उनका फ्लेवर भी सब्ज़ी में आ जाएगा। तो पैन को कवर कर दिया और एक से दो मिनट इसे धीमी आंच पर पका लेंगे। तो दो मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी बन के तैयार है। बस यहीं पे हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। अब यहाँ पे मैंने एक बर्तन ले लिया है और गैस को ऑन कर दिया है। इसमें एक चम्मच घी डालेंगे, घी को गरम करेंगे और जैसे ही घी गरम हो जाएगा इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। घी गरम हो गया है, जीरा डालेंगे और इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। जीरे को मैंने भून लिया है। आधा कप इसमें मैंने samak ke chawal धोकर लिए हैं और इन्हें डालेंगे और इसे कुछ देर के लिए भून लेंगे। तो कुछ सेकंड मैंने चावलों को भी भून लिया है। अब इसमें नमक ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच इसमें नमक डालेंगे और नमक को भी अच्छी तरह से चावलों में मिला लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें पानी ऐड करेंगे। तो आधा कप मैंने यहाँ पर चावल लिए हैं, तो एक कप इसमें पानी डालेंगे। तो ये मैंने एक कप भर के पानी ले लिया है, इसे डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकने देंगे। ये चावल जल्दी ही पक जाते हैं, ज़्यादा समय नहीं लगता इन्हें पकने में। और चावलों को इस तरह ढकेंगे, तब तक रायता बना लेते हैं, तब तक जब तक हमारे चावल पकेंगे। तो ये मैंने घर का जमा हुआ दही ले लिया है, ये 600 ग्राम के लगभग दही है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और विस्कर से इस तरह फेंट लेंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूँ, मेरी वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी समझ में आ रही हो या फिर अच्छी लग रही हो, हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। तो दही को मैंने इस तरह फेंट कर ले लिया है। अब इसमें मैं ग्रेड किया हुआ खीरा डालूँगी। तो ये मैंने आधे खीरे को ग्रेड करके ले लिया है, छोटा खीरा हो तो पूरा डालें। और ये मैंने एक बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है और इसे डालेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। इसमें थोड़ा सा हम भुना हुआ जीरा डालेंगे। जीरे को मैंने तवे पर भून कर ले लिया है और इस तरह से हाथों से रगड़ कर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये बिना नमक का रायता तैयार है। जो नमक नहीं खाते हैं ये रायता उनके लिए है और जो व्रत में नमक खाते हैं उनके लिए रायता तैयार करेंगे। तो एक कटोरी में मैंने रायता ले लिया है। तो स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा टमाटर से गार्निश कर देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। ये रायता तैयार है। और इधर मेरे चावल भी अच्छे से पक गए हैं, गैस को ऑफ कर देंगे। तो अब पराठे बनाएंगे व्रत वाले। तो ये मैंने मीडियम साइज़ के चार आलू ले लिए हैं। ये उबले हुए आलू हैं, मैंने इन्हें ग्रेड करके ले लिया है। ये एक कटोरी मैंने singhade का आटा लिया है, इसे डालेंगे।
थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इस तरह से इसको पहले बिना पानी के ही गूँथ कर देखेंगे। अगर आवश्यकता होगी तो बाद में पानी का यूज़ करेंगे। ये देखिए आटे को मैंने गूँथ कर ले लिया है और इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है। जो आलू का मॉइस्चर था उसमें ये गूँथ के तैयार हो गया है। बस हल्का सा चिपक रहा है तो थोड़ा सा घी का यूज़ करेंगे। तो थोड़ा सा घी लगाएँगे, इससे ये हमारे हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, आसानी हो जाएगी पराठे बनाने में। तो थोड़ा सा घी लगा के इसको अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे। ये आटा बन के तैयार हो गया है और इस आटे की तुरंत ही रोटी या पराठा बनाने होते हैं, इसे रखते नहीं हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो आटे में से रोटी जितना डो ले लेंगे इस तरह से और हाथों की हथेली की मदद से इस तरह से पेड़ा बना लेंगे जैसे रोटी बनाते हैं। और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे singhade का और हल्के हाथों से प्रेस करेंगे, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे, बड़ी आसानी से ये बन जाते हैं और बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। थोड़ा सा आटा लगा के जब बेले तो ये देखिए एक रोटी को मैंने बेल के तैयार कर लिया है। अगर आपको बिल्कुल गोल रोटी बनानी है तो किसी ढक्कन या बड़े बाउल का यूज करके इसको शेप दे सकते हैं, पर मैं इसे ऐसे ही बनाने वाली हूँ। इधर मैंने तवा गरम कर लिया है और ये एक साइड से सिक चुकी है, इसको पलट देंगे और अब घी लगाएंगे। तो थोड़ा घी लगा के इसे पराठे की तरह सेक लेंगे। तो ये देखिए कितनी आसानी से हमारी व्रत की रोटी या पराठा सिक के तैयार हो जाते हैं। और ये देखिए एक साइड से सिक चुका है, अब दूसरी साइड घी लगाएंगे और इसी तरह दूसरी साइड भी घी लगाकर इसको पलट देंगे। तो उलट पलट कर दोनों साइड से सेक लेंगे। और पराठे बनाते समय गैस का फ्लेम भी हाई नहीं रखेंगे, मीडियम टू लो पर रखेंगे। ये पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत ही आसानी से और कम समय में बन जाते हैं। ये देखिए एक पराठे को मैंने बनाकर तैयार कर लिया है, बाकी के पराठे भी हम इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे।
और इस व्रत की थाली को तैयार करने में कुल तीस मिनट लगे हैं। तो लीजिए मैंने व्रत की थाली को तैयार कर लिया है।
और सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी खाना बनता है इस तरीके से। आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं। और ये सुपर टेस्टी थाली तैयार है व्रत वाली। तो मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।